नमस्कार मैं हूँ आपके साथ शुभांगी सिंग, बंसल नीउस की खास पेशकष में आप सभी का स्वागत करती हूँ, जैसा कि आप जानते हैं कि आईश्मान में हर भास स्वास्त संबंदी समस्याओं पर खास जानकारी दी जाती है, इस कड़ी में आज हमारे साथ दॉक्टर गनेश धानुका जो बंसल हॉस्पिटल में नेफ्रोलॉजिस्ट है, दॉक्टर धानुका आपका बहुत-बहुत स्वागत है हमारे कारिक्रम में, धन्यवात शुभांगी, तो आज हम बात करने वाले हैं, एक्यूट किद्नी फेलियर के बारे में और इसके इला अचानक से किद्नी क्यों फेल हो जाती है या फेल वर्ड हम यूज करते हैं किद्नी के केस दिखी शुभांगी क्या होता है, शरीर में कुछ बीमारिया है या कुछ कारणवश हमारी किद्नी जो नॉर्मली काम करती है अचानक से कुछ दिनों के लिए रुख जाए, इस प् जी और अगर बात करें किड्नी फेलियर के क्या कारण हो सकते हैं, किस कारण से हमारी किड्नी फेल हो जाती है, तो उस बारे में जाना चाहूं देखिए, जनरली एक्यूट किड्नी फेलियर के जो कारण होते हैं, उनको हम तीन पार्ट में डिवाइट करते हैं, कुछ कारण हो किड्नी को ब्लड सप्लाय होता है वो कम हो जाए वो प्रमुक उसमें प्रमुक कारण यह होते है कि किसी मरीज को बहुत ज्यादा उल्टी हो रही है दस तो रही है उसके शरीर में पानी कम हो जाए और उसका बीपी जो है ब्लड प्रेशर होता है वो बहुत कम हो जाए या शर या किसी को दिल की बिमारी है, यह सभी कारणों में, प्रमुक कारणों में, किड्नी को जो blood supply होना होता है, वो कम हो जाता है, तो उस कारण से किड्नी पे प्रभाव होता है, और किड्नी फेल होने के chances होती है, कुछ किड्नी की खुद की बिमारिया होती है, अंधुरुनी बिम infection होता है तो infection kidney को जाके प्रभाव करेगा तो उस दवरान भी kidney में damage होता है और kidney failure के chances रहते है या फिर आपको malaria है, dengue है यह बिमारी हो जाती है उसमें भी शरीर में infection के वज़े से kidney पे प्रभाव हो सकता है कुछ बिमारिया होती है जैसे कि किसी को चोट लग जाती है तो हमारी muscle injury होती है तो हमारी जब mass patient में चोट लगती है तो उसमें से कुछ द्रव निकलते है रसायन निकलते है जो जाके kidney को damage करते है यहाँ कुछ दवाईया होती है जो हम खाते है kidney में जाके असर करती है और जाता है उसके रास्ते में रुकावाट तो रुकावाट के प्रमुक कारण होते है कि पथ्री kidney से लेकर हमारे मुत्र नलीका तक कहीं भी अगर पथ्री अटक जाती है तो वह kidney को damage कर सकती है किसी को मुत्राशय का cancer हो जैसे कि हमारे पिशाब की थैली हो गई है दॉक्टर गनेश से नमस्कार नमस्कार बताईए आपको सवाल कर यह नहीं हाँ पापा को जी बोलिया आप सवाल कर दो आपने किसी डॉक्टर से सला लिये इंफेक्शन के लिए कि अगर उनको यह जो समझ से आप बता रहे है और किड्नी में इंफेक्शन भी है तो जरूर इस इंफेक्शन के वज़े से जो लक्षन आप बता रहे हैं किड्नी पे प्रभाव पड़ा होगा वह इसके लक्षन है तो मेरी आप से सला रहेगी कि आप एक तो आपके आज प इसका प्रॉपर जाज करवा कर इलाज करवाना बहुत ज़रूरी है ताकि आपको भईशे में आपकी किड्नी को कोई खत्रा ना हो और अगर वहां कोई डॉक्टर आपको ना मिले तो आप हमारे स्पताल भी आ सकते हैं बंसल अस्पताल यहां हमारी बहुत बड़ी टीम है तो हम इसका प्रॉपर उपचार कर सकते हैं जी डॉक्टर अगर बात करें एक्यूट किड्नी फेलियर की तो यह एक्यूट वर्ड हम क्यों यूज करते हैं जब हम किड्नी फेलियर के बारे में बात कर रहे हैं देखे शुबांगी क्या होता है किड्नी फेलियर दो प्रकार 새 होता है iqtasia का मतलब होना itself और इधानक concert रूक गजो लिए कोडिनों के लिए जो कि कुछ दिनों के लिए जो कि वृते कि पर 1 निदान अगर समय पर हो जाता है तो आपकी कंपड़ार से में काम करने लगती है इसलिए हम इस कंडिशन में acute word यूज करते हैं जी और अगर बात करें लक्षन की कि क्या लक्षन देखने को मिलते हैं जब किसी की kidney fail हो जाती है तो वो मैं आपसे जाना चाहूं निकलता है तो जब kidney fail हो जाती है तो यह शरीर से बाहर निकल नहीं पाते तो संतुलन में दिक्कते होती है तो उस वज़े से मरीज को उल्टी आना जी मचलाना भूग की कमी होना यह लक्षन देख सकते हैं किसी मरीज को पिशाप की कमी हो जाती है तो उस वज़े से उन मरीज में बुखार काला पिशाब आना ठीक है यह सब चीजे होती है और अगर इन बीमारी को या लक्षनों को मरीज नजर अंदास करता है और यह बीमारी आगे बढ़ती जाती तो उन मरीजों को को में जाना दौरा आना और कभी कबार इससे जान भी जाने का खत्रा बना रह सकता ह जी और अगर उपचार की बात करें तो क्या-क्या पहले सबसे पहले अगर बात करें टेस्ट की उपचार से पहले हम यह देखें कैसे में पता चलेगा कि हमारी किड्नी फेल हो गई है कोई टेस्ट होता है या सिम्टम्स के ही आधार पे हो जाता है यह पता चल जाता है कि हम acute kidney failure से ग्रसित है अगर मरीज को जैसे मैंने बताया उस तरीके के अगर लक्षन मिलते है और उनको जो बीमारी या प्रमुक कारण मैंने बताया कि किड्नी फेल होने के प्रमुक कारण है यह कारण अगर पता चलते है तो आप अगर आपके डॉक्टर से मिलना चाहिए मेरी सला आपको यह है और अगर यह लक्षन है इसके बेसिस पे हम कुछ ब्लड टेस्ट यूरिन के टेस्ट और अल्ट्रासाउंड करते है तो खून की जा अगर प्रोटीन की मातरा ज्यादा आ रही है इंफेक्शन मिल रहा है पिशाप के रास्ते में आपके पिशाप से खून जा रहा है तो यह भी एक संकित देते हैं कि आपके किड्नी में कहीना करी डामेज हुआ है और कुछ जाचे होती है जो अल्ट्रासाउंड जिसे हम कहत हैं其實 हमता है जी आपके आवाज आरी है फ़राप सवाल कर सकती है सब्सक्ति कि अवेक्श है थी सब्सक्राइब से रहा है और तो तरह से वाट्रें टेशने जाएं तो मेडिशन में क्या लेने साथ देखे फरा आपकी सभी जो समस्या है इसका जवाब तुम्हें इस लाइव ट्वी शो में नहीं दे पाऊंगा लेकिन मैं आपको एक सरा देना चाहूंगा अगर आपको CKD की प्रॉब्लम डाइगनोज हो चुकी है तो आप आपके नजदीक पास में जो भी नेफ्रोलोजिस्ट है उनसे मिलिए उनसे आप मिलकर ये समझे कि आपको किड्नी की बीमारी क्यो हुई है उसका प्रमुक कारण क्या है और वो जानने के बाद वही आपको बता पाएंग कि आपने क्या खाना चीए क्या परिज रखना चीए बीपी के लिए दबा क्या है आगे इसका इसका इलाज कैसे होगा अगर आप भुपाल में रहती है तो आप हमारे इस्पिताल आके हमें मिल सकती है जी फरा तो मुझे लगता है आपको आपके सवाल का जवाब मिल गया ह होता है क्या ऐसी कोई modern techniques आई है जिससे acute kidney failure का जो उपचार है वो safe तरीके से हो सकी देखी शुबांगी acute kidney failure में मरीज को जैसे संकेत हमने बताया है और कुछ निदान की हमने जाचे बताई है यह जाचे करने के बाद अगर आप इस चीज का इलाज करवाते हैं तो मुझे ऐसा लगता है भाविश्य में होने वाला kidney damage का जो खत्रा है और जान का खत्रा इससे आप टाल सकते हैं अगर आप इलाज ना करवाओ तो हो सकता है यह आपके लिए जानलेवा भी हो सकती है यह बीमारी तो इसके इलाज को हम जनरली चार पार्ट में डिवाइड करते हैं पहला पार्ट यह होता है कि जिन बीमारियों के कारण आपकी kidney खराब हुए आपको acute kidney failure हुआ है उन बीमा इसका proper इलाज करें तो हो सकता है kidney आपकी जो खराब हुए हो रिकावर होए किसी को अगर infection है dengue malaria है इसका proper इलाज होना बहुत जरूरी है कुछ immunological बीमारिया होती है जो सीधे kidney पर प्रभाव डालती है तो उनका एक proper निदान होने के बाद उसका इलाज अगर होता है तो पान पान में कुछ changes लाए जिसके वज़े से जो acute kidney failure है उसके जो लक्षन है इसमें कमी आ सके जैसे कि अगर किसी को पिशाप नहीं आ रहा है तो पानी जितना पिशाप आ रहा है तो उतना ही पिए ज्यादा पानी पीने पे आपकी सास फूल सकती है शरी में सूजन आ सकती ह है बीपी बढ़ सकता है दूसरा होता है कि अगर acute kidney failure है उस समय पे आपको नमक का सेवन कम करना चाहिए potassium जिन चीजों में होता है वो कम करना चाहिए क्योंकि अगर potassium आपके शरी में ज्यादा बढ़ जाता है तो उस वज़े से आपके हार्ट पे असर होके आपके हार्ट की धड़कने जो है वो रुकने का खतरा बना रहता है तो खान पान में changes करने बहुत जरूरी है तिसरी चीज होती है कि दवाईयों के द्वारा हम इलाज कर सकते हैं कुछ kidney failure ऐसे होते हैं जिने हम दवाईयों के सहरे भी ठीक कर सकते हैं इनकी kidney जो है पहले के समान ही normally काम कर सक सकती है और जैसी है मैंने बताए कुछ immunological बीमारी है जिसमें हम immunosuppressive medicines देता है steroid है या और immunosuppressive medicines है इनके दारह अगर हम immunological बीमारी को अगर control में करते हैं तो जो kidney पर असर है वो भी ठीक हो सकता है और चौती चीज है जो है dialysis हम इस चीज को चौते पार्ट में कहते हैं जी डॉक्टर हमाई साथ एसी बीच एक कॉलर जुड़ चुके है शिवकुमार शिवकुमार रायपूर से जी शिवकुमार आप सवाल कर सकते हैं डॉक्टर साब से जी मेड़ा मेरे लड़की है जो उसको राइट साइड जो है किटनी जो है उचा है अपर टिपर है समझेजो बराबर नहीं है तो उसके बारे में पूछना था प्रजेंस्टी होती है दो बार हो गया और रिवार्थन हो जाता है मैं आपका सवाल नहीं समझ पाया, आप क्या पूछना चाहा है वो किड्नी के बाले में पूछ रहा था कि किड्नी एक राइट Fitz 2 जो आफ डिसक्स ना फोड़ा आप आचछा और लेफ्ट फाली नीचे है तो मुझे ऐसा लगता है कि आप जहा रहते हैं वहां आसपास जाकर देखिए एक नेफ्रोलोजिस्ट से मिलिए अगर किड्नी एनाटोमिकल पोजिशन से उपर नीचे है मगर अगर किड्नी साई धंग से काम कर रही है कि आपको यूरिया क्रेट का इलाज करना संभव है या कोई इलाज नहीं है यह चीज़ समझी बिल्कुल तो शिवकुमार मुझे लगता है आपको सवाल का जवाब मिल गया आपको नेफ्रोलोजिस्स से मिलना होगा जैसा डॉक्टर गनेश ने आपको बता है और उसके बाद आपको पता चल जाएग एक जैसे की खून की सफाई अगर हम एक नॉर्मल लैंग्वेज में बात करें खून की सफाई होती है कि अगर आपकी किड्नी काम करना बंद कर देती है तो आपके शरी में यूरिया क्रेटनीन, पोटैशियम, आसीड की और पानी की मातरा काफी बढ़ जाती है तो शरीर मे एक मशीन द्वारा खून की सफाई करते हैं जिसमें बॉडी में हमारे जादा मातरा में जो चीज मैंने बताई है अगर जमा होती है किड्नी फेल के कारण तो हम उसको निकाल देते हैं तो इस प्रोसेस को हम जो है इस प्रक्रिया को हम डायलेसिस कहते है और अगर डायलेसि है इस कंडिशन के अगर मैं बात करूँ तो करीबन आदों से ज्यादा जो मरीज है जिनको अगर अगर एक्विट किड्नी फेलियर है तो इन मरीजों में अगर हम जो मुल बीमारी है उसको ठीक करते हैं खानफान में परेज रखते हैं और कुछ दवाईया देते हैं कॉशंस लेने के बावजूद भी किड्नी ठीक नहीं हो पाती है उन मरीजों के शरीर में जैसे यूरिया क्रेटनी की मात्रा लगातार बढ़ती है आसीड बन जाता है बहुत ज्यादा मात्रा में या पोटेश्यम की मात्रा बढ़ती है और पानी भी बहुत ज्यादा शरी म उसमें डालिसिस की ज़रुत पड़ सकती है और अगर कितने बार बात करें कितने बार डालिसिस करना पड़ता है यह process continuously उनको रखनी पड़ती है या एक समय के बार डालिसिस की ज़रुत नहीं पड़ती है देखी शुबांग, यह सवाल काफी अच्छा है क्योंकि एक जनरल पब्लिक के दिमाग में एक तरीके से ब्रहांती होती है कि अगर एक बार डालेसिस स्टार्ट हो जाएगा तो यह जिन्दगी भर लगा रहता है लेकिन मैं इस ब्रहांती को दूर करना चाहूंगा अगर आपको acute kidney failure है तो इस बिमारी में अगर आपको डालेसिस से जरुवत पड़ती है तो यह मेरे हिसाब से जिन्दगी बर नहीं रहती है यह कुछ समय के लिए रहती है अगर हम acute kidney failure में देखे तो जनरली kidney एक हपते से लेके चार हपते के बीच में ठीक होने का प्रोसेस होता है हमारी body recover करके kidney उस दौरान recover हो जाती है तो 95% के उपर जो लोग है जिनको kidney failure है जो मरीज उनमें चार हपतों के बाद dialysis रुख जाता है तो इस दौरान जितनी हमें जरुवत होती है कि मरीज को किस तरीके से लक्षन आ रहा है क्या level है तो उस हिसाब से जरुवत पढ़ने वे सपता में दो या तीन बार हम dialysis करते हैं और 95% लोगों में चार से छे हपता बाद dialysis रुख जाता है तो ऐसी बहुत से लोगों के मन में भ्रांती होती है कि अगर dialysis पे कोई dialysis शुरू हो जाता है किसी का तो वो रुकता नहीं है वो जिंदगी बर चलता है तो जैसे डॉक्टर सामने हमें बताया है कि dialysis का पेशिंट पर डिपेंड करता है कि उसको कितनी जरूरत है और उसके हिसाब से ही dialysis की प्रक्रिया की जाती है कि दो क्रूकर इसी बीच महँ असाथ एक कॉलर जड़ चुके हैfive र हाँ कि आप सवाल कर सकते हैं आपको दोक्टर से क्या पूछना आप उस बारे में बात कर सकते हैं हमसे आ है है लगता है connection टूड़ गया है डॉक्टर अगर बात करें हम एक और भाहंटी लोगों के मन में हैं कि क्या साप के काटने से भी खराव हो सकती है आप देखिए यह ब्रहंती नहीं सच है साप की काटने से भी किड्नी खराब हो सकती है तो मैं सबसे पहले तो यह बता दू देखी साप जब काटता है कोई जहरिला साप तो उनका जो जहर होता है वो दो प्रकार का होता है एक जहर जो होता है जो हमारे जाके दिमाग में काम करता है जिसे हम neurotoxic कहते हैं तो उस साप की काटने से मरीज बेहोश हो जाता है कुमा में चला जाता है एक जहर होता है जिसे हम hemotoxic कहते है जो जाकि हमारी रक्तकोशिक आए होती है वो तूटने लगती है और अगर लगातार उस जहर का असर हमारे शरीर में बना रहता है तो जो रक्तकोशिक आए तूटती है वो जाकि हमारी किड्नी में जमा हो जाती है किड्नी में फिल्टर होता है खुन तो जाके वहाद जमा हो जाती है और उन जमा हुई रख्तक उशियों के कारण किड्नी की फिल्टर करने की जो शम्ता होती है वो कम हो जाती है और उसी कारण से हमारी किड्नी फेल हो जाती है तो अमोमन हमने देखा है कि बहुत सारे मरीज ह जिनको साब काटा है और वो भरती होते हैं तो इन मरीजों में चार से पांस दिन बाद किड्नी फेलियर के लक्षन पाये जाते हैं और अचानक से उनका पिशाब रुख जाता है जी डॉक्टर हमारे अगले कॉलर चुड़ चुड़ चुके हैं मंदसौर से विरेंद्र जी विरेंद्र जी आप सवाल कर सकते हैं दॉक्टर से अजी सरा डाक्टर नमस्कार नमस्कार विरेंद्र जी सर मेरे प्रॉब्लम में यह है कि मैं देखें विरेंच जी आप बता रहें आपका सरका ऑपरेशन हुआता कुछ बीमारी के लिए और उसके बाद आपको बाथरूम आता है तो कितना बाथरूम आता है आपको दिन भर में कुछ बता पाएंगे कितना बाथरूम आता है डिए2 का उप्रेशन होता है तो उस दोरान हमारे ब्रें में कुछं कंट्रोल सेंटर होते हैं जो पिषाप को दिन बाद होते हैं तो उस वजब्धेंपर्णा的 कहते हैं। जिसरे हो desses को दिन भर 3-4 Lcs. तो अगर आपको पिशाब बहुत मात्रा में आ रहा है, तो मेरी आपको सला रहेगी कि इस बिमारी का निदान और उप्जार आप करवाएं, जरूर धोसकता है कि पानी पीने से ज़्यादा पानी पीने से भी आपको ज़्यादा पिशाब आ रहा हो, आपको विमारी ना हो लेकिन फिर भी आप निकट्टम जो नेफरोलोजिस्टर उनसे सला लीजिए या आप हमारे अस्पिताल भी आ सकते हैं जी डॉक्टर तो अगर brands करें हम रिस्क फैक्टव होने के चांसेस बड़ जाते हैं तो मैं जाना चाहूंगी क्या एज बीपेंड करती है इंडिस्क फैक्ट्र जितने होते हैं ऐसके किड़नी फैक्टर होता है किसी भी बिमारी में अगर कोई जवान वैक्ति है और उसके comparison में अगर हम किसी old age वैक्ति को लेते है और अगर इनको कोई बिमारी होती है जिससे kidney damage होती है तो kidney खराब होने का risk जो है वो बुड़े वैक्ति में ज़ादा होता है as compared to किसी जवान वैक्ति में क्योंकि इनके शरीर में immunity नहीं होती है जितनी होनी चाहिए और बिमारी को रोकने के शमता भी कम होती है तो उसी हिसाब से kidney damage का खत्रा भी बुड़े वैक्ति में बढ़ जाता है जी डॉक्टर हमारे अगली caller Sonam जुड़ चुकी है देहरादून से जी Sonam जी आप सवाल कर सकती है जी Sonam आप सवाल कर सकते हैं लगता है connection टूट गया है डॉक्टर मैं आपसे अब जानना चाहूंगी कि acute kidney failure की रोक थाम कैसे हो सकती है क्या safety measures हम ले सकते हैं जिससे हमें ये बिमारी ना हो देखिए सबसे जो महतवर्पुना बात है कि acute kidney failure की रोक थाम के लिए वह है मरीज और उनके परीजनों का एक तरीके से इन बिमारीों से अवेर होना इन बिमारीों के लक्षन से अवेर रहना बहुत जरूरी है ताकि अगर आपको ऐसे कोई लक्षन या ऐसे कोई बिमारी पाई जाती है तो आप तुरंट आपके nicotum doctor से मिले उस चीज का इलाज कराए उसी दौरा उसी चीजों दौरा हम acute kidney failure की रोकताम कर सकते हैं दूसी चीज मैं कहना चाहूंगा कि जो बिमारी है मैंने आपको बताई है जैसे की lose motions है किसी को उल्टी हो रही है या शरीर में को infection malaria dengue या kidney की पत्थरी है किसी को तो ऐसी बिमारीों का इलाज हम जल से जल इनका एक तो निदान और दूसरा है इलाज अगर हम इक करवाते हैं तो हम भविश्य में होने वाले acute kidney failure है इसको हम टाल सकते हैं तो मेरा सभी से यही निवे देना है कि आपको अगर कोई ऐसी बिमारी है या ऐसे कोई लक्षन है तो आप doctor से जरूर मिलिए उसका इलाज जर होता है acute kidney failure होने का या weight का कोई इस पे मलब weight कोई factor ही नहीं है acute kidney failure की बिमारी देखे acute kidney failure के लिए मुझे ऐसा लगता है कि weight कोई important नहीं होता है मगर हां अगर किसी का weight जादा है उन लोगों को भविश्य में chronic kidney जो damage होता है जिसको हम CKD कहते है वह होने का खत्रा जरूर बना होता है क्योंकि आपका जितना वजन होगा उतना आपकी kidney को काम करना पड़ेगा और जितना अगर आपकी kidney ज्यादा काम करेगी तो हो सकता है जल्दी खराब हो जाए तो वजन ज्यादा होने पर CKD होने की risk definitely ज्यादा होते है जी डॉक्टर अगर बात करें कि क्या क्या safety measures हमें लेने चाहिए क्या क्या चीज़ें हमें हमारी lifestyle में अपनाना चाहिए जिससे हमें acute kidney failure जैसी बिमारी ना हो तो क्या क्या points आप देना चाहेंगे देखिए acute kidney failure से बचने के लिए अगर आपको जैसे की मैंने बताया है कि आहर में आपको changes करने बहुत जरूरी है कि आप नियमित exercise करे एक healthy diet ले आप फल फ्रूट का सेवन ज्यादा करें खाने में नमक कम रखे और अपने वजन को कंट्रोल रखे दूसरी चीज होती है कि आप जो दर्थ की गोलिया है जो over the counter medicines होती है या कोई और alternative medicines है यह डॉक्टर की सलह के बगर ना ले क्योंकि बहुत बार यह जो दवाईया होती है पेइन किलस होती है जाकि किंडी को damage करती है और acute kidney failure हो सकता है और बस healthy lifestyle रखिये और अगर लक्षन है तो आपकी डॉक्टर से मिले जी डॉक्टर और अगर बात करें जिनको acute kidney failure हो चुका है या वो जो इस बिमारी का अभी जिन बिदान करते हैं और सही इलाज लेते हैं तो यह बिमारी ठीक होने जैसी है आपकी kidney जो है चार-छे हथे में बिल्कुल दोबारा अच्छे से काम कर सकती है तो इस बिमारी को हलकी में ना ले अगर आपको कोई बी symptoms है कोई लक्षन दिखते है तो आप आपके doctor से जरूर मिल होगी और जैसे आपने बताया कि acute kidney failure जो बिमारी है वो treatable है curable है तो जिते भी patients अभी देख रहे हैं उनको घबराना नहीं है क्योंकि ये बिमारी का इलाज हो सकता है बहुत-बहुत धन्यवार Dr. Ganesh इसी के साथ हमारी खास पेशकुष में फिलाल इतना ही कल फिर हाजर होंगे एक नई स्वास्ति संबंदी समस्या को लेकर साथ ही बताएंगे उसके उपाई दीजे इजाज़त नमस्कार